Hello everyone, I hope कि सब लोग बढ़िया होंगे। तो एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं हम journal में, next part borrowed and lent. अक्सर बच्चे यहां गलतियां करते हैं, borrowed and lent, borrowed and lent. पहले दोनों का मतलब समझाता हूं। बॉरोड माने उधार लेना, उधार लेना, उधार लेना। बोरो माने मैंने उधार लिया, लेंट माने उधार दिया। एक शब्द लगा रहा हूं मैं, उधार साथ में, उधार देना, उधार लेना। अक्सर बच्चे कॉमनली क्या एरर करते हैं इस पॉइंट में, जब भी लेंट एंड बोरोड का पॉइंट आता है, जैसे लिखता क्या है क्वेश्चन में, एक छोटी सी एंट्रियां डाल देता है वो। जैसे कि डाली एंट्री मैंने, बिल्कुल छोटी सी एंट्री मैंने बोला, आप देखना अंतर समझना, कैश रिसीव्ड फ्रॉम राजकुमार, राजकुमार से पैसे मिले। तो सभी को जब एंट्री आती है, भैया एंट्री क्या हो जाएगी, फटाफट एंट्री बता देंगे, सर कैश आया तो कैश अकाउंट डेबिट टू राजकुमार से आया है तो to Rajkumar, to Rajkumar, narration हो गई being cash received from Rajkumar, being cash received from Rajkumar, narration भी लिख दी भाई सभी ने, है ना। अब पॉइंट क्या है, कैश रिसीव्ड और बोरोड में क्या अंतर है? सिर्फ अंतर है, रिसीव का मतलब होता है पैसे लेना और बोरोड का मतलब होता है उधार लेना। देखो यहां पर क्या लिख दिया मैंने, अब अब मैंने कैश रिसीव की जगह बोल दिया बोरोड। दोनों में डिफरेंस क्या है? पैसे दोनों केसेस में आ रहे हैं, पर अंतर क्या है, यहां पर उससे हो सकता है मैंने पैसे लेने थे, उसे सामान बेचा था और कैश आया है। बोरोड का मतलब पैसे आए पर साथ के साथ उधारी चढ़ रही है, तो बोरोड फ्रॉम राजकुमार, क्या अंतर हो गया? एंट्री दोनों ही केसेस में मेरे दोस्त सेम आएगी। अंतर बताने की कोशिश कर रहा हूं, दोनों केसेस में एंट्री सेम आएगी। एंट्री क्या आएगी अब, कैश अकाउंट डेबिट किया था तो यहां भी कैश, कैश तो आ ही रहा है। किससे आ रहा है भाई? राजकुमार से आ रहा है, तो टू राजकुमार। पर अब क्या करेंगे, राजकुमार के साथ मैं एपोस्ट्रोफी एस लगा दूंगा और लिख दूंगा Rajkumar loan. Yes, Rajkumar loan account. कहने का मतलब अगर बोरोड होगा तो नेम के साथ एक अकाउंट जो बिल्कुल हमें पोस्ट फिक्स करना है, लोन वर्ड, लोन लगा देना है साथ के साथ, नाम के साथ। आपको याद रखना है लोन वर्ड का यूज करना है, नेम के साथ लोन लगा देना है। जब भी क्या लिखा हो मेरे दोस्त, जब भी लिखा हो बोरोड, बोरोड के लिए नाम के साथ लोन जरूर आएगा। तो क्या एंट्री हो जाएगी, cash account debit to Rajkumar loan. Example के साथ बता रहा हूं। फिर जैसे ही मैं बोलूं कैश पेड, अब कैश पेड का मतलब मैंने उसे पैसे देने थे, है ना, हो सकता है मैंने सामान खरीदा उससे, तो कैश पेड टू राजकुमार, क्या एंट्री हो जाएगी? सर फटाफट एंट्री बता देते हैं अभी आपको। राजकुमार को कैश दिया है तो क्या हो जाएगा, Rajkumar account debit, he is a receiver, तो एंट्री क्या बनी, Rajkumar account debit, debit to cash. अब देखिए, अब इसे डिफरेंशिएट कर देते हैं, क्या डिफर कर देते हैं। अब मैंने कैश पेड की जगह, कैश पेड का मतलब ही देना होता है, लेंट का मतलब होता है उधार देना। लेंट वर्ड लिख दिया तो याद रखना उधार देने की बात कर रहा, तो लेंट, लेंट मैंने लिख दिया, मैंने लिख दिया लेंट टू राजकुमार, पेड की जगह पर लेंट लिख दिया, तो याद रखना एंट्री सेम ही आएगी, एंट्री सेम ही आएगी, पर लेंट लिख दूंगा या बोरोड लिख दूंगा। बोरोड का मतलब लेना, एंट्री वही आएगी, cash account debit, he is a giver, और लेंट में भी एंट्री वही आएगी, he is a receiver, debit हो जाएगा। जैसे यहां पर लेंट टू राजकुमार, तो एंट्री क्या हो जाएगी सर, एंट्री वही होगी, Rajkumar account debit, he is a receiver. पर क्या डिफरेंस आ गया मेरे दोस्त, सर लेंट कर रहे हैं, लेंट कर रहे हैं तो उधार दे रहे हैं, तो साथ में लोन वर्ड का प्रयोग किया जाएगा। बस इतनी सी बात याद रखनी है, नेम के साथ लोन भी लगाना है। पेड एंड लेंट में यही अंतर होता है, ठीक है, बोरोड एंड रिसीव में यही अंतर होता है। तो यही मैंने आपको डिफरेंस बताने की कोशिश करी है। तो मैं इनको फिर से सम अप करता हूं एक बार, छोटा सा पॉइंट बनाकर। समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट कर दीजिए फटाफट, फिर मैं बता देता हूं। तो बोरोड होगी तो क्या एंट्री हो जाएगी, बोरोड के केस में अब एंट्री क्या होगी, कैश या बैंक अकाउंट, तो कैश या bank account debit, bank account debit to आएगा नेम ही, तो पर्सन के साथ मैंने क्या लगाना है, एपोस्ट्रोफी एस लगाना है और लोन लगा देना है, बस याद रखना है आपने। तो बीइंग जो भी बोरो किया, अमाउंट बोरो किया, borrowed from so and so person, तो मुझे एंट्री पता लग गई कि जब भी बोरोड की एंट्री होगी तो क्या होगी, कैश या बैंक अकाउंट डेबिट, पर्सन के साथ एपोस्ट्रोफी एस और लोन। ऐसे लेंट के केस में क्या होगा, लेंट में भी हम दे रहे हैं पर साथ में क्या आ जाएगा, पर्सन, पर्सन के साथ एपोस्ट्रोफी एस लोन वर्ड। कहने का मतलब लेंट एंड बोरोड में लोन वर्ड का प्रयोग किया जाएगा क्योंकि हम उधार के बारे में बात कर रहे हैं। तो being, being amount lent, lent so and so. बहुत छोटा सा टॉपिक था, एग्जाम्पल भी बताई मैंने आपको, डिफरेंस भी बताया। I hope सभी को क्लियर है। तो भाई सबको क्लियर है, चैनल subscribe करें, शेयर करें एंड कमेंट भी कर दें। Thank you very much.